हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे vyapam group 2 sub group 4 examination जो कि 2018 में हुआ था, उसके सेकंड पेपर के बारे में। दोस्तों, हमने ऑलरेडी बहुत सारे सेक्शंस देख लिए हैं डिफरेंट एग्जाम्स के जो कि व्यापम के रहे हैं। इवन group 2 sub group 4 के भी कुछ सेक्शंस हमने ऑलरेडी कवर कर दिए हैं। आज का एक सेक्शन होने वाला है science पे। दोस्तों, science एक ऐसा सेक्शन जो कि हमने ऑलरेडी बताया है कि ये डिसिसिव फैक्टर होगा science एंड मैनेजमेंट, इसीलिए जो आपकी अदर सब्जेक्ट्स हैं उसमें आप वेल स्कोर करते हैं, लेकिन आपको उसके साथ साथ science में भी अच्छे स्कोर करना होगा। दोस्तों, एक एक्स्ट्रा पॉइंट ये कि अगर science का आप यहाँ पे सेक्शंस देखेंगे, कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, आप दोनों पेपर देख सकते हैं। पुराने पेपर जो कि इससे पहले हुआ था आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इसका जो कॉम्बिनेशन है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स सभी का है, लेकिन ज़्यादा जो क्वेश्चंस आ रहे हैं दोस्तों, हम आपको एक और बोनस पॉइंट बता दें कि अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन में बैठ रहे हैं, चाहे वो जीके का हो चाहे वो science का हो, अगर वो क्वेश्चन बन रहा है तो वो कोई ना कोई मतलब रखता होगा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, आगे मैं जैसे क्वेश्चन देखूंगा उस टाइम के हिसाब से अगर आप रिलेट करें तो वो प्रोडक्शन या फिर वो जो यहाँ पे यौगिक या फिर जो भी वो तकनीकी प्रयोग में लाई गई है, एक्स वाई जेड, मान लीजिए कि किसी को नोबेल पुरस्कार मिलता है फिजिक्स के क्षेत्र में और वो फिजिक्स का जो ब्रांच जिसमें उन्होंने रिसर्च किया है वो किसी एक पर्टिकुलर, जैसे मान लीजिए आर्किमिडीज का सिद्धांत है, नाव जहाज से है, उसके, उसके रिगार्डिंग अगर कोई रिसर्च की गई है तो उससे क्वेश्चन या उससे रिलेटेड आने क्वेश्चन की संभावना रहती है। तब चलिए दोस्तों क्वेश्चन पे आ जाते हैं और बात करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि एक तंतु लैंप, फिलामेंट लैंप में क्या होता है। सबसे पहले दोस्तों आपको ध्यान देना है कि ये जो फिलामेंट रहता है इसका जनरल सा मीनिंग आपका कोई ट्यूबलाइट हो गया, कोई बल्ब हो गया। जनरली हम जो बल्ब रहता है सामान्य वाला, हम उसकी बात कर लेते हैं। इसमें आपका क्या रहता है कि विद्युत ऊर्जा आती है और यहाँ पे प्रकाश आपको दिखाई देता है। और अगर आप इस बल्ब को कभी टच किए होंगे, छुए होंगे, वैसे मैं रिकमेंड नहीं करूँगा आप छुइए, तो इससे क्या होता है ना कि इसमें ऊर्जा उष्मा आ जाती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा तो यहाँ पे फोर्थ नंबर हो जाएगा, क्योंकि इसी में दिख रहा है कि विद्युत ऊर्जा जो है तो प्रकाश और ऊष्मा ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित होती है। सेकंड नंबर है दोस्तों कि जब लाल लिटमस पेपर के एक टुकड़े को सामान्य लवण में गिराया जाता है तो किस रंग में वो अपेक्षा की जाती है। सबसे पहले दोस्तों आपको ये ध्यान देना है और ये काफ़ी इजी सा रहेगा कि अगर आप एसिड में, एसिड में और बेस में ये अलग-अलग आपके सॉल्यूशंस रहेंगे। अगर आप बेस में रेड को मिलाएंगे, डालते हैं अगर ये पेपर, तो ये ब्लू कलर का हो जाएगा। आपको याद रखना है बेस ब्लू, बेस बोलते हैं आपका क्षारीय को। और इसी का जस्ट अपोजिट अगर आप इसमें मिलाते हैं एसिड में ब्लू वाला पेपर को तो ये हो जाएगा रेड। आपको ध्यान देना है कि जो लाल लिटमस पेपर रहता है वो लाल लिटमस पेपर येलोइश कलर का रहता है, मतलब टोटल लाल नहीं रहता। नहीं तो वो लाल को अगर आप डुबोएंगे तो लाल कैसे कलर वो समझ में आएगा इस वाले में।
जो लवण रहेगा उसका विलयन का, सामान्य विलयन का लवण, तो उसमें इसमें कोई का परिवर्तन नहीं होता है। थर्ड नंबर दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा एक वस्तु स्वतः दीप्त नहीं है? स्वतः दीप्त मतलब जो अपनी ऊर्जा नहीं रखती हो, अपनी ऊष्मा नहीं रखती हो। यहाँ पे दोस्तों आप बिजली का बल्ब भी कर सकते हैं, एग्जाम में आपको डाउट हो जाएगा अगर आप इसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रखते तो। तो स्वतः दीप्त का मतलब जो भी आपने पढ़ा है अभी तक, उसका मतलब ये नहीं है कि उसमें खुद का प्रकाश रहे, जैसे तारा हो गया, सूर्य हो गए ये अपना, तो इसमें खुद का प्रकाश रहता है। लेकिन आप बल्ब में आर्टिफिशियल एनर्जी देते हैं, लेकिन फिर भी उसमें किसी न किसी वजह से वो दीप्त रहता है। लेकिन चंद्रमा एक ऐसा है जिसमें सूर्य का प्रकाश पड़ता है तब वो दीप्त होता है। तो प्रकाश का एग्जाम्पल ले लेते हैं कि अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई प्रकाश है और यहाँ पे लाइट पड़ रही है तो ये हमें दिखाई दे रहा है और या फिर ये दीप्त हो रहा है, ये ऐसा मतलब हो जाएगा। तो इसीलिए स्वतः दीप्त का यहाँ पे आप आर्टिफिशियल को इग्नोर करते हुए आप चंद्रमा लगाएंगे। अब अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा आयोडीन विलयन के साथ नीला काला रंग देगा? दोस्तों यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं, सबसे पहले आपने आलू में स्टार्च का जो पता होता है वो लगाने वाला आपने किया होगा, उसमें कार्बोहाइड्रेट रहता है जिसकी वजह से उसका रंग भी हल्का नीला होता है। तो उबला जो हुआ चावल रहेगा इसमें भी कार्बोहाइड्रेट रहेगा और ये भी हल्का नीला रंग देगा जैसे ही आप इसे आयोडीन विलयन के साथ मिलाएंगे। पच-, पचवा नंबर है दोस्तों, निम्न में कौन सा कथन पोलर बियर के बारे में गलत है? पोलर बियर का मतलब आपको समझ लेना है कि ये जो भालू रहता है बर्फ़ में रहता है, जो पोलर ध्रुवीय क्षेत्रों में रहते हैं उनका है। तो आप अगर उनकी फ़ोटो देखेंगे तो आपको सब दिख जाएगा, जितना भी यहाँ पे ऑप्शंस है कि सफ़ेद फर रहते हैं उनके एंड चिकना शरीर ये नहीं रहता। तो दोस्तों इसीलिए आप देख पा रहे होंगे कि कितना एक जीके टाइप का भी है, सामान्य सा है जो कि एक कॉन्सेप्ट रखता है। तो आपको डाइवर्सिफाई करना है अपने नॉलेज को किताब से हट के, जो रियल अभी समाज में हो रहा है, देश में हो रहा है, आपको उन्हें भी ऑब्जर्व करके करते हुए इसकी तैयारी करनी है। छठवां नंबर है दोस्तों, निम्नलिखित में किस मिट्टी में सबसे अधिक जल धारण क्षमता होती है? दोस्तों यहाँ पे जितने भी मिट्टियाँ हैं, तो अगर आप इस बार इसके बारे में आप पहली बार शायद सुन रहे होंगे, फॉरेस्ट जो सॉइल है, फॉरेस्ट सॉइल में सबसे ज़्यादा धारण क्षमता रहती है पानी की। कोई भी नदी जाए, कोई भी अगर आप नदी तंत्र देख लें या बाढ़ तंत्र देख लें, तो वहाँ पे आपको दलदल काफ़ी मिल जाएगा, फिर भी उसकी एब्जॉर्प्शन जो पावर रहती है वो ज़्यादा रहती है। और इसका मेन एक रीज़न जो है, वो एक मेन रीज़न ये भी है कि वहाँ पे जो ट्रीज़ के या फिर पौधे आप बोल सकते हैं, उनके जो रूट्स हैं वो वाटर को ऑब्जर्व करती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा वो फोटोसिंथेसिस की जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया है जंगली क्षेत्रों में ज़्यादा हो जाती है। तो इसका बहुत सारे कारण हो सकते हैं जो कि कॉम्बिनेशन कारण का इस तरह है। तो वन मिट्टी सही हो जाएगा।
सतवां नंबर है दोस्तों, निम्नलिखित किस दर्पण का उपयोग बड़े क्षेत्र में फैली वस्तुओं के प्रतिबिंबों को बनाने के लिए किया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे जितने टाइप किए आपके लेंस हैं, हम इन सभी की बात कर लेंगे। तो यहाँ पे पहले दोस्तों आप ये देखिएगा, जो आपका कन्वेक्स लेंस होगा वो कुछ ऐसा होगा, कॉनकेव ऐसा होगा, एंड इसे आप अवतल बोल सकते हैं, इसे आप उत्तल बोल सकते हैं। कन्वेक्स आप उत्तल को बोलेंगे, कॉनकेव आप अवतल को बोलेंगे। यहाँ पे कोई मान लीजिए अगर एक इमेज है तो इसका ऐसा ही सीधा आकार बनेगा और छोटा सा बन जाएगा। ये जो उत्तल लेंस है, उत्तल दर्पण है, सॉरी उत्तल दर्पण जो है, ये जो आपकी व्हीकल रहती है उसके साइड मिरर रहता है उसमें यूज़ हुआ होता है, इन सब में यूज हुआ होता है। उसके अलावा जो आपका अवतल हो गया, अवतल में आपको क्या है ना कि बड़ा जो आपका साइज़ है उससे इसमें बड़ा इमेज बनेगा, और जो ये शेविंग वगैरह होती है इन सब में ये लेंस का उपयोग किया जाता है। तो अगर मान लीजिए कोई भी वस्तु बड़े क्षेत्र में फैली है, उसको अगर आपको प्रतिबिंब बनाना है तो उसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, उसका छोटा एक आकार मिले और रियल मिले, तो इसके लिए आप कन्वेक्स का उत्तल दर्पण का यूज करते हैं। निम्नलिखित में से रेशो में किसका प्रयोग टेरिकॉट बनाने के लिए किया जाता है? दोस्तों ये एक टाइप का पॉलीएस्टर इस्तेमाल होता है और इसके लिए आप केमिस्ट्री आपको पढ़नी पड़ेगी, केमिस्ट्री जो भी आप बोलें। तो इसमें क्या रहता है कि ये जो टेरिलीन रहता है एवं कपास, इनका यूज़ किया जाता है। और जो टेरिलीन का अगर आप फार्मूला देखें, जो उसका आप विस्तार देखें, जो उसमें केमिकल्स यूज होते हैं, उसमें एस्टर का यूज होता है, आर सी ओ और ओ आर डैश आप कर सकते हैं, ये यूज होता है जो कि बनाता है एस्टर का कॉम्बिनेशन। नाइन्थ नंबर दोस्तों, खोलदार अंडे देने वाले पशु इस रूप में अपने अवशिष्ट का उत्पादन करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि ये बात कर रहा है कोई बर्ड्स लाइक चिकन वगैरह हो गया, इनके बारे में। तो आप हमेशा ध्यान दीजिएगा कि जो उनका अवशिष्ट उत्पादन का है तो वो क्या करेंगे, यूरिया करेंगे, यूरिक एसिड करेंगे या फिर डायरेक्ट अमोनिया करेंगे। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, जो जलीय जीव हैं, लाइक मान लीजिए जैसे फिश हो गई, मछली हो गई, ये करेगी सीधा अमोनिया। इसके अलावा दोस्तों जो आपके जैसे गाय हो गए या फिर जो स्थल पे रहते हैं, तो उनके लिए आप जनरली याद कर सकते हैं कि वो यूरिया करेंगे। लेकिन जो भी बर्ड्स रहेंगे, जनरली पक्षी रहेंगे, वो यूरिक एसिड का अवशिष्ट उत्सर्जन करेंगे। तो आपको इसका यूरिक एसिड सही हो जाएगा। और आपको ये ध्यान रखना है, कोई भी पूछ सकता है, कोई भी आ सकता है, ये इजी सा है, आपको कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखना है।
और दोस्तों एक एक्स्ट्रा पॉइंट ये कि ऐसे क्वेश्चंस में कोई भी लॉजिक नहीं रहता, कोई भी इसमें फॉर्मूला नहीं पुट किया जा सकता। ये आपको पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, क्योंकि ये फैक्ट्स होते हैं जिनमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। वह राज्य जो चक्रवात से सुवेद्य नहीं है। अब दोस्तों देखिए, चक्रवात के डिफरेंट जगह में डिफरेंट नाम है। वहीं पे अगर आप भारत का नक्शा देखें, कुछ ऐसा मान लीजिए है, यहाँ पे जम्मू कश्मीर वगैरह हम सब ऐड कर देते हैं, राजस्थान यहाँ आता है और इसका जो इलाका है वो समुद्र से नहीं लगता। तो क्योंकि ये जो चक्रवात है वो जनरली क्या रहता है ना कि वो समुद्र से उठते हुए आता है इधर, तो जनरली जितना तटीय इलाका है वहाँ वो हिट करता है सबसे ज़्यादा। आपको यहाँ देखने को मिले, मिलेगा, फोनी हो गया, निसर्ग हो गया, ऐसे जितने भी हैं ये सारे सारे आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। आंध्रा को देखें आप तो आंध्रा यहाँ पे है, ओडिशा को देखें तो ओडिशा यहाँ पे है, पश्चिम बंगाल देखें यहाँ पे है। और ये इस बार का जो अभी चक्रवात आया था इससे पहले, उससे ये काफ़ी ज़्यादा हिट हुए थे, नुकसान हुआ था इनका। दोस्तों ग्यारहवां नंबर है कि एक स्क्रैपर के साथ अवशिष्ट जलोपचार से हटाए गए स्थिर ठोस को क्या कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं इनमें अगर आप इसके टर्मिनोलॉजीज पे जाएं तो इसका आपंक हो जाएगा, स्लज हो जाएगा, और इसका सिंपल सा मतलब रहता है कि जो कचरा रहता है उसे, तो मतलब जो आपका जल, ख़राब जल फिल्टर होता है और फिर वो शहर में पानी प्रोवाइड किया जाता है पीने के लिए, वहाँ पे उसका जो फिल्ट्रेशन रहता है, जो ठोस टाइप का जो अवशिष्ट कचरा बच जाता है उसी को स्लज या आपंक बोलते हैं। दोस्तों ट्वेल्थ नंबर है टैडपोल के में अधूरे विकास का कारण क्या है। सबसे पहले दोस्तों आप समझिए कि टैडपोल होता क्या है। ये जो आपका फ्रॉग रहता है, मेढक रहता है, उसका जो अविकसित रूप रहेगा, मतलब पहले का जो उसका क्रम रहेगा आप उसे बोलेंगे। और इसमें जो ग्रोथ होती है वो थायरॉक्सिन की वजह से होती है और इसी वजह से रुक जाती है। अगर इसको भरपूर नहीं मिल पाया तो रुक जाती है, और थायरॉक्सिन थायराइड से ये प्रोड्यूस होता है। थर्टीन नंबर दोस्तों, कोशिका का वह भाग जो कोशिकाओं के अंदर और बाहर के पदार्थों की गतिशीलता को नियंत्रित करता है। ये काफ़ी इजी है, ये कोशिका झिल्ली होती है और जो कि डिफरेंट टाइप के जो पदार्थ रहेंगे वो उसको नियंत्रित करने का काम करेगी। आप परासरण एक पढ़िएगा दोस्तों, परासरण काफ़ी आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। एंड यहाँ पे आप देखेंगे कि जो एक समुद्र है कोई, वहाँ पे खारे पानी है, दोनों खारा पानी है मान सकते हैं, लेकिन एक ज़्यादा है एक कम है, उसका घनत्व की वजह से वो दो सागरों को अलग-अलग बांटता है। उसका मेन रीज़न ये है, आप उसके बारे में सर्च करिएगा। सेम उसी कॉन्सेप्ट पे ये काम करता है कोशिका झिल्ली।
फलीदार पौधों की मूल ग्रंथिका में उपस्थित नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु होते हैं। दोस्तों आप कभी भी देखेंगे कि जो पौधे रहते हैं और उनको जो खेतों में नाइट्रोजन वहाँ पे उपस्थित बन जाता है जो वहाँ पे, वो होता है राइजोबियम की वजह से, जो कि जो वहाँ पे पौधे रहते हैं उनकी जड़ों में रहता है और इसी को बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग। और इसे आप डिटेल में पढ़िएगा तो आप इसका सारा सारा प्रोसेस समझ पाएंगे कि राइजोबियम किस तरह से फोटोसिंथेसिस में मदद कराता है उन छोटे-छोटे पौधों को जो कि खेतों में लगे होते हैं जनरली। फिफ्टीन नंबर दोस्तों, एक विद्युत केतली का हत्था निम्नलिखित निर्मित होता है। विद्युत केतली आप सिंपली समझ सकते हैं दोस्तों कि कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ लाइक आपका टेस्टर ही क्यों ना हो गया हो, जनरली यहाँ पे बात हो रही है जो आपका मशीन्स हो गई फ्रूट्स की, वेजिटेबल्स की, जूसर मशीन्स, इन सब की बात हो रही है। तो ये सारा का सारा एक इंसुलेटर से बना रहेगा। इंसुलेटर का मतलब होता है दोस्तों कि जहाँ से विद्युत ना गुजर सके, कुचालक इसे बोलते हैं। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे आपका पास ये मशीन है और ये सुचालक हो गई, तो जैसे आप लगाएंगे तो आपको करंट मार देगा। इसीलिए जो कुचालक रहेगा, इंसुलेटर रहेगा, उसमें इलेक्ट्रॉन मुक्त रूप से प्रवाह नहीं करते, चाहे आप उसमें इलेक्ट्रिसिटी क्यों ना दे दें। तो यही होता है, एक विद्युत रोधक होता है, इंसुलेटर हो जाएगा इसका सही आंसर। सोलहवां नंबर दोस्तों कि तापमान की इकाई क्या है। अब यहाँ पे जितने भी टर्म्स हैं ये सभी सभी आप एसआई मात्रक देख सकते हैं। डिग्री सेल्सियस इसका सही आंसर हो जाएगा। इतने डिग्री टेम्परेचर आप बोलते हैं, सेल्सियस टेम्परेचर है, राजस्थान का इतना बढ़ा, मध्य प्रदेश का इतना है। दोस्तों एम्पियर जो रहेगा वो विद्युत धारा जो रहती है उसका वो मापन करता है। सेकंड जो रहेगा वो टाइम का आप सभी को पता है, और मीटर जो डिस्टेंस है उसको ये माफ करता है। सत्रहवां नंबर दोस्तों, मृत वनस्पतियों के कोयले में उत्पादन की धीमी प्रक्रिया क्या बोलते हैं। दोस्तों जो आपका वनस्पति रहेगा उसको तो आप देख ही रहे हैं, इधर कार्बनीकरण बोलते हैं। लेकिन जो जानवर हो गए उनकी जो हड्डियां हो गई, या फिर आप जीवित जो बोल सकते हैं क्रिएचर्स, उनका जो चेंज होता है उसको बोलते हैं फॉसिलाइजेशन, और इसी को बोलते हैं जीवाश्मीकरण। पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का एक स्थानिक पशु है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, व्यापम किसी एग्जाम में इसके आने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ये बाइसन होता है, और बाइसन होता क्या है, जो आपका भैंसा रहता है जंगली, उसको बोलते हैं बाइसन। और आप पचमढ़ी अगर जाएं तो आप देख पाएंगे एक फ़ोटो लगी रहेगी बाइसन की, और आपको ओरिजिनल देखने को भी मिलेंगे, लेकिन ये वहाँ काफ़ी फेमस है। विद्युत दर्शी इलेक्ट्रोस्कोप का इस्तेमाल जांच करने के लिए किया जाता है। दोस्तों अगर आप का कभी लैपटॉप मोबाइल कुछ भी ख़राब हो गया हो तो वहाँ पे जो मशीन यूज करते हैं उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्कोप। वो वहाँ क्या उस आपके मशीन जो है, जो आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप है या फिर कोई भी डिवाइस है, क्या वो आवेशित है या नहीं है, इसका पता लगाने के लिए जनरली इसका प्रयोग किया जाता है, आवेश का पता लगाने के लिए।
इवनिंग स्टार के नाम से किसे जाना जाता है दोस्तों? तो यहाँ पे इवनिंग स्टार जो है तो आप शुक्र को करेंगे, यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं शुक्र होगा। और आप हमेशा ध्यान दीजिएगा कि जो आपका शुक्र है ये सबसे गर्म भी है और इसकी मेन वजह है कि यहाँ पे मेटल्स ज़्यादा हैं, एक बहुत गहरा एक वायुमंडल है जो कि वहाँ की उष्मा को बाहर नहीं आने दिया जाता। तो यही सही आंसर हो जाएगा। एक वस्तु 25 हर्ट्ज पर कंपन कर रही है, इसकी समय अवधि क्या है? दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस कभी भी रहे, हम आपको बता दें कि जो आपका कोई भी तरंग है वो तरंग हमेशा इस तरह से इस तरह से चल सकती है। जनरली जो तरंग रहेगी अनुदैर्ध्य जो रहेंगी, और ये जो ये जो श्रृंग गर्त है और ये कितना ज़्यादा दूरी तय किया पर्टिकुलर किसी टाइम में उसको बोल देते हैं उसकी आवृत्ति पर्टिकुलर ये सेकंड्स में मापी जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ना कि जो आपका फ्रीक्वेंसी है मल्टीप्लाई आप करेंगे टाइम is equals to one हो जाएगा। अब यहाँ पे टाइम पूछ रहा है, फ्रीक्वेंसी दिया है तो टी is equals to कर देंगे वन बाई, और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव कर देंगे तो कितना जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर, जो कि इसका फर्स्ट नंबर ही सही है। बाईस नंबर है दोस्तों, घंटियाँ धातु की बनी होती हैं क्योंकि वो प्रकृति में होती हैं। यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं देखिए, नरम नरम धातु हो ना हो ये उसकी क्वालिटी पे निर्भर करेगा, कोई तय नहीं है। आघात वर्धनी ये है कि अगर आप उसको पीटें तो वो बढ़े। ध्वनिक है, इसका सही आंसर तो यही होगा, इसमें ध्वन्यता होती है। और जो तन्य है, तन्य का मतलब वो ये होता है कि अगर आप किसी को धातु को अगर खींचें तो अपना क्वालिटी बिना लूज़ किए वो खींचती जाए। जैसे आप तार वगैरह देखेंगे ये सभी के सभी धातु के बने रहते हैं, तो इसका वैसे बाय the way सही आंसर हो जाएगा ध्वनिक। तेईस नंबर है दोस्तों, एक ट्रक 80 मिनट में 48 किलोमीटर की यात्रा करता है, ट्रक की चाल क्या होगी? सिंपल है दोस्तों, यहाँ पे हम पहले कर लेते हैं, चाल बराबर होता है, ये आप मैथ्स रीजनिंग जो भी करें या फिर आप अगर science में जा रहे हैं फिजिक्स में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चाल बराबर होता है दोस्तों दूरी बटे समय होता है। अब यहाँ पे यही फार्मूला आप लगा दीजिए, आप इसकी चाल पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा, आपका दूरी ऑलरेडी दिया है 48 किलोमीटर, लेकिन यहाँ पे देखिए मीटर सेकंड पे है, हम इसको सबको सेकंड में करते जाएंगे और मीटर में करते जाएंगे। तो 48 गुणे एक किलोमीटर होता है थाउजेंड मीटर्स का, बटा कर देंगे आप। यहाँ पे टाइम दिया है 80 मिनट, 80 मिनट मतलब 80 गुणे 60 सेकंड। किसी में अगर आप एक मिनट को सेकंड में लिखना चाहें तो आपको 60 का गुणा करना होगा। चलिए काट पीट देते हैं जैसे भी हो जाए, ये ज़ीरो ये ज़ीरो गया, ये ज़ीरो ये ज़ीरो गया, आठ छंग अड़तालीस, ये एक हो जाएगा, मतलब 10 मीटर पर सेकंड पहला नंबर सही हो जाएगा।
चौबीस नंबर है दोस्तों, उस क्रम में आपको चूज करना है जो कि भेड़ की फ्लीस से ऊन प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पे जितना भी है दोस्तों ऑप्शन, सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि जो शीयरिंग होता है, शीयरिंग का आपको मतलब समझ में आना चाहिए, तब आप सही लगा पाएंगे। बाल को काटने को बोलते हैं शीयरिंग। फिर उसके बाद दोस्तों स्क्वायरिंग होता है, इसका मतलब ये होता है कि जो ऊन का है उसको सही बेस पे एक छटाई टाइप का आप बोल सकते हैं। फिर छटाई होती है, शॉर्टिंग होती है, पिकिंग अप ऑफ बड्स होता है, उसमें अपशिष्ट है उसको अलग करना, देन यहाँ पे डाइंग हो जाता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर इस हिसाब से हो जाएगा। हमारी मांसपेशी कोशिकाओं में अवायवीय श्वसन इसका उत्पादन करता है। दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका सिर्फ और सिर्फ केवल लैक्टिक एसिड रहता है। ग्लूकोज जब ऑक्सीजन की कमी के बिना एक सर्कुलेशन बंद कर देता है तो ये रिलीज होता है, और यहाँ पे इसी वजह से जब आप दौड़ते हैं तो या फिर किसी और वजह से आपको थकान लगती है। जब आपको थकान लगती है दोस्तों तो केवल लैक्टिक एसिड रिलीज होता है। तो अब हमारा ये क्वेश्चन समाप्त हो गया है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, आपको ज़रूर यहाँ से कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप बेस्ट क्वालिटी के स्टूडेंट रहे हैं इन science तो आप देखेंगे इसका लेवल कोई ज़्यादा नहीं रहेगा, लेकिन अगर आप इसकी डाइवर्सिफिकेशन को देखें तो ये काफ़ी अच्छा पेपर रहता है। और जैसा भी है, all the best for all of you as well as for me. And चलिए आगे की वीडियो हम और लाएंगे और देखेंगे कि आगे कैसे और क्वेश्चंस आ रहे हैं, बन रहे हैं। Thanks lot guys.